नमस्कार दोस्तों अक्सर जब बच्चों और उनके मातक्ता से बात होती है तो एक विसे बड़ी रुची का आता है जिसमें आता है कि बच्चों को सफलता के लिए अपने स्कूल में सफलता के लिए जीवन में सफलता के लिए किन गुड़ों किया हो सकता है तो चर्चा होती अच्छा IQ संभावना से आगे गारंटी नहीं हो सकता है दूसरी चीज मेहनत की आती है मेहनत तो अगर कोई बच्चा लंबे समय तक बड़ी रुची के साथ में बड़ी तन्नीनता के साथ में एक विशेफ है समय दे रहा है तो वो समय उसके लिए मेहनत ना होके उसके लिए सुरूत हो सकता हो विशेफ है उसके आनंद का सुरूत हो सकता है अब ऐसे बच्चे से कहा जा है कि आप बड़ी मेनत कर रहे हैं तो साथ उसके लिए वो सब्द सही नहीं होगा उसको तो वस वो एक satisfaction और आनंद का सुरूत है तो ऐसा बदलाब किसी बच्चे के जीवन में क बाता है जब वच्चा positivity के से भरा होता है और यह positivity आती कहां से है यह positive आती है उसके आसपास के बातावड़ से तो दोस्तों अपने बच्चे और अपने आसपास के बातावड़ के लिए आपको बड़ा सा जग रहने के जुरू होते हैं जब आप negative लोगों से मिलते हैं negative energy व आप सफल और motivated लोगों से मिलते हैं तो उन लोगों की motivation का कुछ न कुछ असर आपके उपर पड़ता है उनकी positive energy किसन किसी रूप में आप में आती है तो कैसे पैचाने कि कैसे लोगों से दूर रहना है और कैसे लोगों से संपर्क बढ़ाना है तो number one जो लोग अपसद दू सोचनाएं करते रहते हैं परिस्टियों को जुम्यादा ठहराते रहते हैं विस्या के बारे में कम और व्यक्तियों के बारे में ज्यादा चर्चा करते हैं ऐसे लोग मनुश हैं इनसे दूरी बनानी ये negative energy शिर बढ़ेगों लोग हैं जो लोग जीवन में सफल हैं और focused हैं और ऐसे लोग मोटिवेशन से भरे हुए हैं तो ऐसे लोगों से हमें संपर्ग बनाना हैं ऐसे लोगों की positive energy हमारे आसपास एक positive environment create करती है जो हमारे सफलता का द्वार है और ये भी देख्या क्या है कि जिन वच्चों का IQ ज़्यादा होता है और जिन वच्चों के आसपास negative positivity ज़्यादा होती है उसमें नसा और हथासा की समावना बढ़ जाती है तो दोस्तों मेरी एपील है कि अपने और अपने बच्चों के आसपास के माहौल के लिए पूरी तरह से सतर्क रहें positivity का माहौल रखें ये बच्चों की सबगता के लिए बहुत यावाद सेकें